मेरा नाम ममता सच्छ देवा है मैं इंटरनेशनल एरलाइन में कैबिन मैनेजर हूँ और मुझे फ्लाइट करते हुए पूरे 10 साल से उपर हो गया है तो मेरे देश के बहुत सारे ऐसे लोग हैं या हमारी जबान वाले हैं जो बाहर बेटे हैं Canada, America, Japan, Italy, आप नाम लीजिए हर जगा, हमारी जबान वाली लोग हमें मिल जाएंगे. तो होता क्या है, उनके भाई बहन या माबाप खास करके, जो बहुत बुजर्ग होते हैं, वो जब travel करते हैं उनको मिलने के लिए या उनके पास time spend करने के लिए, तो उनके पास इतनी knowledge और information नहीं होती, तो वो बार-बार अपने बच्चों से ही पूछते हैं. लेकिन उनके बच्चे भी शायद इतना ज़ाधा travel नहीं करते होंगे, तो उनको पूरी information जो है, वो नहीं मिल पाती. तो आज हमने decide किया है कि इस channel के जरिये हम उन सब लोगों तक पहुंचेंगे, उन सब को ये information जो है, वो पूरी की पूरी मिलेगी, कि flight में कैसे आना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या ला सकते हैं, क्या नहीं ला सकते हैं. तो जितने भी topics हम उसके उपर cover कर पाएंगे, आज हम उप करेंगे. तो आज जिस topic से हम शिरू कर रहे हैं, वो topic है, insulin. तो insulin पहले में आपको बता दू किसलिए होता है, insulin होता है, अगर आप sugar के patient है, तो आपको जो insulin है, जो injections है, वो doctor recommend करते हैं, और वो कई बार लोग flight में carry क उसको ले जाने का procedure यह है, कि उसको एक उसका special bag आता है pack करने के लिए, उसमें ice आपको रखनी पड़ती है, या किस तरह से भी उसकी packing होती है, वो doctor से आप पूछ सकते हैं, उसको pack करके, आप security check के द्वारा आप airport में ला सकते हैं, कोई problem नहीं है, उसको declare करके, उसके prescription आप साथ में रखें, और उसको जब आप flight के उपर ले के आते हैं, तो किसी भी cabin crew member को आप उसको पकड़ा के बोल सकते हैं, कि इसमें medicine है, और इसको freezer में रखना है, तो हमारे पास flight में अगर fridge नहीं होगा, तो कोई भी ऐसा food cart होता है, जिसके अंदर ठंड़क होती है, उसमें AC चल रहा होता है, तो आपका insulin जो है, उसमें रखा जा सकता है, तो आप क्या कर सकते हैं, उस insulin को आप रखवा दीजिए, जब भी आपको flight के दौरान उसकी जरत हो, आप crew member से आके उसको ले सकते हैं, वापिस उसमें रखवा सकते हैं, कंटेनर में, और जाते हुए, landing के प्लीज इस वीडियो के नीचे आपके जो भी flight से related questions हो, आप उनको पूछ सकते हैं, और मेरी कोशिश रहेगी कि आपके questions के जितने से ज्यादा से ज्यादा मैं answer दे सकूँ, मैं जरूर दोगी, so thank you so much for now, please share करना और subscribe करना ना भूलेगा, thank you, bye bye for now.